हेलो एवरीवन, आज हम बात करते हैं Absolute Convergence के बारे में इंटीग्रल के लिए, ठीक है। Improperintegral के Improperintegral कब कन्वर्जेंट होगा और कब डाइवर्जेंट होगा उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो, uh, जैसे कि um, आपको मैं बता चुका हूँ कि ये हमारी पूरी लेक्चर सीरीज है CSIR NET JRF IIT JAM और GATE मैथमेटिक्स का जो सिलेबस है वो मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। अब RealAnalysis चल रहा है, उसके बाद डिफरेंट दूसरे टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे one by one. Okay, so अगर आपको आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के लिए शेयर करें जिनको इसकी नीड है, जो तैयारी कर रहे हैं बच्चे सब, और आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जैसे ही मैं अपनी दूसरी वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके लिए आपको बेल आइकन को ऑन करना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं Absolute Convergence के बारे में। तो Absolute Convergence और कन्वर्जेंस, तो कोई भी अगर Improperintegral Absolute Convergence है तो वो कन्वर्जेंट होगा ही होगा। ये सिंपल सा एक रिजल्ट है। The, the improper integral, the improper integral 0 to inf-, a to infinity fx dx is said to be absolute convergent if a to infinity the modulus of the absolute value of f of x, मतलब मॉडुलस का मतलब absolute value of f x is convergent। अगर मॉड, इसकी मॉडुलस वैल्यू कन्वर्जेंट है तो हम कहेंगे कि ये Absolute कन्वर्जेंट है। ओके, एक छोटा सा रिजल्ट है, थ्योरम है कि every absolute convergent integral is convergent. जो Absolute कन्वर्जेंट होता है तो वो कन्वर्जेंट तो होता ही होता है, लेकिन कन्वर्ज इसका ट्रू नहीं है। इसको अगर हम ये कहेंगे कि कोई कन्वर्जेंट है तो वो Absolute कन्वर्जेंट होगा, ये ट्रू नहीं है, ठीक है। मे और मे नॉट वाला केस है, ये इम्प्लाई नहीं करता इसको। लेकिन अगर Absolute Convergence है, कन्वर्जेंट है तो वो फिर कन्वर्जेंट होगा ही होगा। एग्जाम्पल ले लिया इसको समझाने के लिए। F define on zero to sorry one to infinity such that fx equal to 1 upon x square when x belongs to rational and minus 1 upon x square when x belongs to irrationals, then 1 to infinity fx dx is convergent. Okay, ये क्या होगा, 1 to infinity fx dx convergent हो जाएगा। ये हमें प्रूव करना है बेसिकली। तो क्या किया मैंने उस, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, 1 अपॉन एक्स स्क्वायर और minus one upon x square, तो अगर मैं इसकी Absolute ले लूँगा तो ये minus one upon x square भी क्या हो जाएगा, plus one upon x square ही हो जाएगा। तो zero to infinity f x की वैल्यू जाएगी, Absolute वैल्यू ऑफ एक्स की जो आ जाएगी वो one to infinity one upon सिर्फ एक्स स्क्वायर ही आ जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, one upon x square one to infinity f x, ये क्या हो जाएगा, Absolute नहीं कन्वर्जेंट हो जाएगा, क्योंकि वन अपॉन एक्स स्क्वायर आप पता ही है, ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि कन्वर्जेंसी कैसे चेक करते हैं, आप मेरे वीडियो जाके देख सकते हैं लास्ट वीडियो में। तो ये Absolute कन्वर्जेंट है क्योंकि f mod of f, f x जो है वो Absolute कन्वर्जेंट है, तो हम कहेंगे जो एफ एक्स है वो कन्वर्जेंट फंक्शन है, क्योंकि जो Absolute कन्वर्जेंट होता है वो कन्वर्जेंट होता ही होता है। तो मॉडुलस लगाने से निगेटिव वाला पार्ट भी पॉजिटिव हो गया है, और वन अपॉन एक्स की पावर पी जो होता है ये कन्वर्जेंट होता है वन टू इन्फिनिटी में। ये आप मेरा लेक्चर जाके देख सकते हैं कि इसे कन्वर्जेंट कैसे प्रूव करते हैं। सेकंड एक नोट लगा दिया मैंने, convergence of integral not does not imply absolute convergence. ये वही बात है, Absolute कन्वर्जेंट तो कन्वर्जेंट होगा लेकिन कन्वर्स ट्रू नहीं है, मतलब कन्वर्जेंस इंटीग्रल है तो इसको आप ये इंप्लाई नहीं करता है कि वो Absolute कन्वर्जेंट भी होगा। इसके लिए भी एग्जाम्पल ले लिया समझने के लिए। Zero to infinity sine x upon x to the power p d x convergent, लेकिन अगर इसका मॉडुलस लगा दें हम तो हम इसे लिख सकते हैं sine x x upon x की पावर पी, ये लेस देन इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन एक्स की पावर पी के with integration one to infinity, ठीक है ना। और हमें ये पता है कि ये वाला विद टेस्ट पी की वैल्यू अगर less than equal to one होती है, ठीक है, तो ये कन्वर्जेंट नहीं होता। इसी तरह से हमने यहाँ पर इसे कहा था कि टू होने की वजह से कन्वर्जेंट है, तो पी टेस्ट की के थ्रू हम देख सकते हैं one to infinity one upon x की पावर पी ये is not convergent if p की value less than equal to one and greater than one पे ये कन्वर्ज हो जाता है। ओके, तो less than equal to one पे कन्वर्जेंट नहीं होता, तो क्योंकि यहाँ पर कोई इंटरवल तो इस तरह डिफाइन नहीं कर रखा है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया वन टू इन्फिनिटी एक्स की power p d x converge absolutely if p greater than one and p equal to one is not absolutely convergent. Okay, so हमारे पास इसका भी एग्जाम्पल मिल गया कि कन्वर्जेंट है, कन्वर्जेंस ऑफ इंटीग्रल जो है वो इंप्लाइज नहीं करेगा कि वो Absolute Convergence होगा, ठीक है, बट Absolute Convergence है तो वो कन्वर्जेंस हो गई होगा, ये भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं कुछ रिजल्ट। एक रिजल्ट देख लो ये वाला, some important results on integral zero to infinity x की power p plus one upon x की power q cos square x d x. अगर ऐसा कहीं फॉर्मेट बना हुआ आ जाए, ऐसी कन्वर्जेंसी की बात पूछ ले, तो सिंपली रिजल्ट मैंने यहाँ लिख दिया है, q by two minus p find कर लें, अगर इसकी वैल्यू ग्रेटर देन वन आती है तो कन्वर्जेंट होगा। क्या करना है आपको, q अपॉन ये वाला q, q upon two minus p, अगर ये कैलकुलेट करने के बाद ग्रेटर देन वन आता है तो हम कहेंगे कि ये वाला इंटीग्रल Absolute Convergence है, और इसकी वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन आती है, अगर ये इसको कैलकुलेट करा q by two minus p, अगर इसकी value less than equal to one आती है तो हम कहेंगे ये डाइवर्जेंट है, ठीक है। तो कन्वर्जेंसी के लिए q by two minus p को कैलकुलेट करना है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं हम। ये हमने एग्जाम्पल ले लिया एक्स की power three x one upon x की power three cos square x plus one, ठीक है, वही फॉर्मेट है वन प्लस एक्स की power three cos square x, ठीक है। तो यहाँ पर पी की वैल्यू तो यहाँ पर ऊपर वन लिखा तो जीरो हो जाएगी, क्योंकि एक्स की पावर पी, एक्स की पावर जीरो वन, तो पी बराबर जीरो हो गया, क्यू बराबर ये रहा, एक्स की पावर जो होता है क्यू होता है थ्री हो गया। तो कैलकुलेट करना क्या है, q by two minus p calculate किया, q by two three by two minus zero three by two which is greater than one, तो इसका मतलब जो इंटीग्रल गिवन है वो क्या है हमारे पास, कन्वर्जेंट है। ओके, दूसरा एग्जाम्पल देखो, यहाँ पर यहाँ पर कितना है, पी की वैल्यू ये रही टू, क्यू की वैल्यू ये रही फाइव, तो कितना हो गया q by two minus p, five by two minus two which is equal to one by two which is equal less than one. जब लेस देन वन है तो इसका मतलब क्या हो गया, ये वाला इंटीग्रल डाइवर्जेंट हो गया। तो ये छोटे छोटे डायरेक्ट रिजल्ट हैं चेक करने के लिए कि कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। ओके, चलिए इसको देखो, ये दूसरा रिजल्ट है। अगर ये वाला फॉर्मेट आ जाए जीरो टू वन एक्स की power alpha minus one e की power minus x d x, then alpha पर डिपेंड कर रहा है, अगर अल्फा पॉजिटिव है ग्रेटर देन जीरो है तो कन्वर्जेंट, और less than equal to zero है तो डाइवर्जेंट, ठीक है। मतलब लेस देन होने के नीचे आ जाएगा ना वो, एक्स के ऊपर जो पावर है वो नीचे वन अपॉन के फॉर्म में आ जाएगी, इसलिए वो डाइवर्जेंट हो जाएगा। तो एग्जाम्पल ले लिया zero to one x square e to the power minus x d x. अब यहाँ पर देखो एक्स के पे देखो अल्फा, अल्फा क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है, अल्फा पॉजिटिव है क्योंकि हम लिखेंगे अल्फा माइनस वन, तो इसको थ्री थ्री माइनस वन लिख सकते हैं टू को, अल्फा की वैल्यू मिल गई three which is greater than zero, greater than zero पे कन्वर्जेंट। ओके, तो सिंपल रिजल्ट है। देखो इतना बड़ा इंटीग्रेशन आपको सॉल्व नहीं करना है, डायरेक्ट रिजल्ट अगर पता है ना तो सीधा बता सकते हो कन्वर्जेंट है डाइवर्जेंट, और इंपॉर्टेंट है भाई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक और देखो, zero to one e to power minus x upon x d x, zero to one e की पावर माइनस डी एक्स को मैं से लिख दिया एक्स की पावर माइनस वन ई की power minus x d x. तो इसको मैंने क्या करा, यहाँ पर क्या कर दिया, alpha minus one equal to minus one हो गया, यही तो होता है ना, तो मतलब अल्फा इक्वल टू जीरो आ गया। अल्फा जीरो पे क्या होता है, less than equal to zero पे क्या होता है, डाइवर्जेंट होता है, तो डाइवर्जेंट हो गया। ओके, डायरेक्ट रिजल्ट है, बस सिंपल रिजल्ट आप, आपको पता है तो डायरेक्ट आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए एक और देखो, जीरो टू इन्फिनिटी एक्स की power alpha minus one one upon x d x, then I के बारे में बताना है। जाहिर सी बात, देखो ये भी रिजल्ट के तौर पे देख सकते हो, या यहाँ देख लो, अगर अल्फा की value lies between zero and one तो कन्वर्जेंट, और अल्फा की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू वन, ठीक है, तो डाइवर्जेंट। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर जो है ना बेसिकली ये लेस देन इक्वल टू नहीं है भाई, ये लेस देन है सिर्फ। ओके, सो अगर अल्फा जीरो वन के बीच में है तो कन्वर्जेंट, और अल्फा जो है वो ग्रेटर देन है, strictly sorry greater than equal to है तो डाइवर्जेंट। इस, इस केस में जब अल्फा एक्स की power alpha minus one upon one plus x आ जाए, ठीक है। सो बस इतने रिजल्ट आपको बताने थे। अब हम इसके बाद नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। ये improper integral की जो कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी है फिनिश हो जाती है। अगर ये, if you like the content please like and subscribe the channel, और अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बेनिफिट हो सके। मैं यहाँ सारा वो सिलेबस जो आप कोचिंग सेंटर में जाकर पढ़ते हैं वो सारा मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। Okay guys, okay, thank you again.